सब समझते हैं जल्दी से ठीक है ध्यान देना वी गेट 58 समर हॉलिडेज हमें कितने मिलते हैं समर हॉलिडेज में और 19 मिलते हैं विंटर हॉलिडेज में हाउ मनी हॉलिडेज भी गेट तोगेदर आप बताओ 58 डेज मिले हमें समर टाइम में और 19 days मिले हमें winter time में, तो हमें total कितने days मिले holiday की तरह? 58 plus 19, है ना? एक बार 58 मिले, फिर एक बार 19 मिले, तो total कितने मिले? 58 plus 19, चलो बस add कर दो, 8 plus 9, आप बताओ जल्दी, 17, right, 7, 1 carry, now 1 plus 5, 6, और 6 plus 1, 7, तो 77 days मिले ना total, ठीक है? अच्छा, अगर नहीं समझा, एक बार फिर से देखो, total कितना देखो, हमें summer time में, कितने holidays मिले? 58, फिर winter time में, कितने holidays मिले? 19, तो मैं पूछो, अच्छा, total कितने holidays मिले? तो 58 plus 19 ही मिले ना, right, तो 8 plus 9, 17, 7, 1 carry, और 1 plus 5, 6, और 6 plus 1, 7, 77, okay, yes, from the school gate to my class counted 75 steps, मतलब, school के gate से मेरे class तक कितने कदम चलने पड़ते हैं? 75 steps, ठीके? Now, I took bigger steps, जब मैं बड़े steps लेता हूं, तो मुझे कितने steps में मैं पहुंच जाता हूं? 63 steps में, ठीके? count the steps together, अब बोल रहे हैं, इन तोनो steps को साथ में count करो, ठीके? तो 75 प्लस 63 कर देंगे, है न? जब हम मैंने नॉर्मली steps लिये, तो मैं 75 step में पहुंच जाता था, school के gate से class तक, और जब मैंने बड़े-बड़े step लिये, तो मैं 63 step में पहुंच जाता हूं, school के gate से class तक, ठीके? तो बताओ, total steps कितने हैं? total steps कितने हैं, तो बस 75 में 63 add कर दो, देखो, 75 में 63 add कर दिया, अब बताओ, 5 प्लस 3 कितना students क्या carry जाएगा? देखो, आपके पास कितनी chocolates हैं? 5, 1, 2, 3, 4, 5, मैंने आपको कितनी chocolate और दे दी? 3 chocolates, अब बताओ, total कितनी chocolates हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ही है, तो क्या कुछ carry जाएगा? नई, तो carry में आपे 0 लिख दो, मतलब कुछ नहीं carry गया, अब बताओ, 7 प्लस 6 कितना? 13, आपके पास 7 chocolates हैं, मैंने आपको 6 chocolates और दे दी, तो आपके पास कितनी होगा? इस count करो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इतनी मैंने और दी, आपके पास 7 पहले से थी, count करो, 8, 9, 10, 11, 12, 30, right? Easy है, चलो, 138, okay? एक और करते हैं, On my birthday, पा गेव मी रुपीज 56, मेरे बर्दे पे, मेरे पापा ने मुझे कितने पैसे दिये? 56 पैसे दिये, 56 रुपीज दिये, okay? And mom gave me 38 रुपीज, और ममा ने कितने दिये? 38 रुपीज, how many total रुपीज I get from my parents? अब बताओ, मुझे total कितने पैसे मेले अपने ममा पापा से? तो बस add कर दो, ठीक है? तो इसको अपना ही बर्दे समझो, अगर आपका बर्दे है, आपके पापा ने आपको 56 रुपीज दिये, आपकी ममा ने आपको 38 रुपीज दिये, तो बताओ, आपके पास total कितने रुपीज हुए? 56 प्लस 38, है न, वही तो किया है, ठीक है? अब बताओ, 6 रुपीज, मानलो आपके पास 6 रुपीज है, मैंने आपको 8 रुपीज और दिये, तो आपके पास total कितने रुपीज हुए? 14, राइट, 4 यहाँ पे, इसलिए 1 कैरी गया, ठीक है? अब बताओ, 1 प्लस 5 कितना? 6, पर 6 प्लस 3 कितना? 9, राइट, बताओ, total कितने पैसे हैं आपके पास? 94 रुपीज, कितने कम 100 में से? 100 करने के लिए आपको कितने पैसे हो चाहिए? 6 रुपीज, राइट, 6 एड कर दो, तो आपके पास कितने पैसे हो जाएंगे? कितने रुपे? 100 रुपेज, 100 रुपीज, ओके? Yes, तो 4, मीरा और मालती को स्किपिंग करना, स्किपिंग जानते हो ना? जो रसी वाला हम कूदने वाले जो बच्चे खेलते हैं, रसी से यसे करते हैं, right? तो उसको हम क्या कहते हैं? स्किपिंग, ठीक है? तो मीरा स्किप्ट 39 times Meera कितने time skip की 39 times very good Meera and Malti skipped 48 times even better Malti 48 times skip की तो how many times they skipped together अब बताओ अगर 7 में उनकी दोनों की skipping मिला दें तो कितने time skip किया उन्होंने तो बस add कर दो 48 plus 39 तो 9 plus 8 कितना 17 है ना हमें तो आता ही है 9 आपके पास 9 chocolates है मैंने आपको 8 chocolates बत दी और तो आपके पस कितनी chocolates हो गई student 17 राइट तो 7 और 1 उपर carry राइट ना 4 plus 1 5 5 plus 3 8 है ना आपके पास 1 chocolate है मैंने आपको 4 chocolates दी आपके पस कितनी हो गई 5 फिर मैंने 3 chocolates और देदी तो आपके पस अच्छे से अराम से हो जाएगा okay and students do your homework properly and if anyone has any queries regarding SS Convent School or any questions or any information that they want then they can contact on these two given numbers